हेलो एवरीवन, अभी हम लोग class 11 हिंदी में antra बुक से idgah के प्रश्न अभ्यास को देखेंगे। इसके लेखक प्रेमचंद जी हैं। इसमें पहला प्रश्न है, idgah कहानी के उन प्रसंगों का उल्लेख कीजिए जिनसे ईद के अवसर पर ग्रामीण परिवेश का उल्लास प्रकट होता है। तो देखिए, ईद के समय में गांव का क्या माहौल होता है उसको इसके आंसर में हमको लिखना है। तो इसके उत्तर में लिखेंगे, ईद के समय खेतों में हरियाली और आसमान में लालिमा व्याप्त होता है। ऐसा लगता है मानो सुहावने सुबह और शीतल सूर्य के साथ प्रकृति भी ईद मना रही हो। ईद के अवसर पर गांव में उत्साह और हलचल बढ़ जाता है। idgah जाने की तैयारी में पूरा गांव लग जाता है। कोई कुर्ते के बटन के लिए पड़ोसी से सुई धागा मांगता है तो कोई अपने कड़े जूते में डालने के लिए तेली से तेल मांगता है। idgah में लगे मेले में जाने के लिए सबसे ज़्यादा बच्चे खुश हैं। वे मेले में मिठाई और खिलौने खरीदने के लिए जमा किए पैसे गिन रहे हैं। इस प्रकार ईद के समय पूरे गांव में उल्लास छा जाता है। अब इसमें दूसरा प्रश्न है, उसके अंदर प्रकाश है बाहर आशा, विपत्ति अपना सारा दलबल लेकर आए, हामिद की आनंद भरी चितवन उसका विध्वंस कर देगी। इस कथन से लेखक का क्या आशा है? देखिए, इस कथन में लेखक हामिद के जो उत्साह है और जो विश्वास है उसको बताना चाह रहे हैं कि विपरीत हालातों में भी वो अपने आशा को नहीं छोड़ता है। इसी को इसके उत्तर में लिखेंगे, इस कथन का आशय यह है कि यदि मनुष्य के भीतर साहस और बाहर विश्वास हो तो वो हर कठिनाई का सामना कर सकता है। अनाथ हामिद को पूरा भरोसा है कि उसके माता-पिता एक दिन अच्छी चीज़ें लेकर जरूर आएंगे। अपने आशा और विश्वास के दम पर गरीब हामिद केवल तीन पैसे में भी मेले जाने को बहुत खुश है। वह इतने कम पैसों में भी अपने दोस्तों की तुलना में बेहतरीन सामान खरीद लेता है। अगला प्रश्न तीसरा है, उन्हें क्या खबर कि चौधरी आज आंखें बदल ले तो यह सारी ईद मुहर्रम हो जाए। इस कथन का आशय स्पष्ट कीजिए। देखिए, इस कथन में बताया जा रहा है कि आज भी जो गांव के लोग हैं वो बड़े महाजनों के चुंगल में दबे हुए हैं, बिना उधारी के उनका काम नहीं होता है। इसी को इसके उत्तर में लिखेंगे कि इस कथन से आशा है कि गांव के लोग इतने गरीब होते हैं कि उनको त्यौहार मनाने के लिए भी चौधरी से कर्ज लेना पड़ता है। यदि चौधरी नाराज होकर पैसे देने से मना कर दे तो फिर वो ईद नहीं मना पाएंगे, जिससे ईद की सारी खुशी मुहर्रम के मातम में बदल जाएगी। अगला प्रश्न चार है, मानो भ्रातृत्व का एक सूत्र इन समस्त आत्माओं को एक लड़ी में पिरोए हुए हैं। इस कथन के संदर्भ में स्पष्ट कीजिए कि धर्म तोड़ता नहीं जोड़ता है। देखिए, चाहे कोई भी धर्म हो वो यही बताता है कि सभी लोग एक समान हैं और सभी को आपस में मिलजुल कर भाईचारे से रहना चाहिए।
उसी को इसके उत्तर में लिखेंगे, जिस प्रकार लोग नमाज पढ़ते समय एक साथ झुकते और उठते हैं, ईद के समय एक दूसरे से गले लगते हैं, इससे पता चलता है कि सभी के आत्मा एक हैं और सभी भाई भाई हैं। लेखक इसी कारण इस कथन के माध्यम से कहना चाहते हैं कि धर्म जोड़ने का काम करता है, तोड़ने का नहीं। अगला प्रश्न छठवां है, निम्नलिखित गद्यांशों की सप्रसंग व्याख्या कीजिए। इसमें पहला है, कई बार यही क्रिया होती है, आत्माओं को एक लड़ी में पिरोए हुए है। तो इसके उत्तर में सबसे पहले प्रसंग लिखेंगे। प्रस्तुत पंक्तियाँ प्रेमचंद द्वारा रचित idgah कहानी से ली गई हैं, जिसमें ईद के समय नमाज पढ़ने वाले रोजेदारों का सजीव वर्णन किया गया है। अब इसका व्याख्या लिखेंगे। लोग idgah के मैदान में पंक्तिबद्ध होकर नमाज पढ़ रहे हैं। उनके चेहरे पर खुशी और मन में भक्ति के भाव हैं। नमाज के समय जब वे एक साथ झुकते और उठते थे तो मानो लगता है कि बिजली की लाखों बत्तियां एक साथ जल बुझ रही हों। ऐसा लगता है सभी भेदभाव भुलाकर एक हो गए हों। देखिए, इसके बाद इसकी भाषागत विशेषताओं को लिखेंगे। भाषागत विशेषताएं सरल खड़ी बोली और उर्दू शब्दों का प्रयोग किया गया है। अब अगला खा है, बुढ़िया का क्रोध स्वाद से भरा हुआ। इसके उत्तर में सबसे पहले प्रसंग लिखेंगे। प्रस्तुत पंक्तियाँ idgah कहानी से ली गई हैं। इसमें हामिद के चिमटे को देखकर उसकी बूढ़ी दादी के भावों का सजीव वर्णन है। फिर व्याख्या लिखेंगे। हामिद के यह बताने पर कि वह चिमटा अपनी दादी के हाथों को जलने से बचाने के लिए लाया है, यह सुनकर दादी का गुस्सा प्यार में बदल गया। वह हामिद के इस रस से भरे ठोस प्यार को शब्दों में व्यक्त नहीं कर पा रही थी। हामिद के खामोश प्यार को पाकर वह गदगद हो गई। इसकी भी भाषागत विशेषताएं पहले जैसी ही हैं। सरल खड़ी बोली और उर्दू शब्दों का प्रयोग किया गया है। अगला प्रश्न सातवां है, हामिद ने चिमटे की उपयोगिता को सिद्ध करते हुए क्या क्या तर्क दिए? तो इसके उत्तर में लिखेंगे, हामिद ने चिमटे की उपयोगिता को सिद्ध करते हुए निम्नलिखित तर्क दिए। पहला है, खिलौने गिरने पर नष्ट हो जाते हैं, परंतु चिमटा गिरने से टूटता नहीं है। दूसरा है, दादी चिमटे को देखकर उसे खूब आशीर्वाद देगी और उसकी खूब प्रशंसा करेगी। तीसरा है, चिमटा हमेशा काम आएगा, यह खराब होने वाला नहीं है। चौथा है, चिमटा रोटी बनाने में, खेलने में और अनेक काम में आ सकता है। अगला प्रश्न है जिसमें हमको अपने दिमाग से लिखना है। देखिए मैंने कैसे लिखा है, ऐसे ही आपको इसको लिखना है। गांव से शहर जाने वाले रास्ते के मध्य पड़ने वाले स्थानों का ऐसा वर्णन प्रेमचंद ने किया है मानो आंखों के सामने चित्र उपस्थित हो रहा हो। अपने घर और विद्यालय के मध्य पड़ने वाले स्थानों का अपने शब्दों में वर्णन कीजिए। तो इसके उत्तर में लिखेंगे, मेरा घर पंडरीपानी गांव में है। मेरा विद्यालय मेरे घर से दो किलोमीटर दूर है। मैं घर से विद्यालय साइकिल से जाता हूँ। बीच में एक बाज़ार लगता है। बाज़ार में खिलौने, कपड़ों, मिठाइयों, सब्जियों की अनेक दुकानें हैं। बाज़ार के बाद महाविद्यालय है। महाविद्यालय बहुत बड़ा है। इसके साथ ही सार्वजनिक चिकित्सालय है। अंत में हमारा विद्यालय आता है। हमारे विद्यालय में बहुत हरियाली है। अगला प्रश्न नौ है, बूढ़े हामिद ने बच्चे हामिद का पाठ खेला था। बुढ़िया अमीना बालिका अमीना बन गई। इस कथन से बूढ़े हामिद और बालिका अमीना से लेखक का क्या आशय है, स्पष्ट कीजिए। तो देखिए, इसके उत्तर में लिखेंगे, बच्चा होने के बाद भी हामिद ने खिलौना या मिठाई खरीदने की जगह अपनी दादी के लिए चिमटा खरीदा, जो कि उसके बूढ़े या समझदार होने को बताता है। वहीं बूढ़ी अमीना अपने पोते के इस काम को देखकर बच्चों के समान रोने लगी, इसलिए लेखक ने अमीना को बालिका अमीना कहा है। तो देखिए, दोनों के जो किरदार थे ना, यहाँ पे बदल जाते हैं। जो बच्चा हमीद है वो एक बुजुर्ग हमीद की तरह या एक समझदार व्यक्ति की तरह व्यवहार करता है, अपनी दादी के लिए चिमटा लाता है। वहीं पे जो उसकी बूढ़ी दादी अमीना है, एक बच्चे के समान रोने लगती है। इसका प्रश्न दसवां है, दामन फैलाकर हमीद को दुआएं देती जाती थी और बड़े बड़े आंसू के बूंदें गिराई जाती थी। हमीद इसका रहस्य क्या समझता? लेखक के अनुसार हमीद अमीना के दुआओं और आंसुओं के रहस्य को क्यों नहीं समझ पाया? कहानी के आधार पर स्पष्ट कीजिए। तो देखिए, इसके उत्तर में लिखेंगे, लेखक के अनुसार हमीद अमीना के दुआओं और आंसुओं के रहस्य को नहीं समझ पाया, क्योंकि वह एक नादान बालक था। वह इस भेद को नहीं समझ पा रहा था कि किस भावना में बहकर उसकी दादी एक बालिका के जैसे रो रही है और साथ ही दामन फैलाकर उसे आशीर्वाद भी दे रही है। तो देखिए, हमीद बहुत छोटा था, वो जो भी कर रहा था अपने भाव में आकर कर रहा था, उसमें इतनी समझ नहीं थी कि वो अमीना के मन की बातों को, उसके दिल के हालातों को समझ पाए। इसलिए लेखक ने इसको यहाँ पे इस प्रकार से लिखा है। प्रश्न ग्यारहवां है, यदि हमीद की जगह आप होते तो क्या करते? देखिए, इसका उत्तर जो है ना, आप अपने अनुसार लिख सकते हैं। देखिए मैंने कैसे लिखा है। इसके उत्तर में लिखेंगे कि हमीद की जगह यदि मैं होता तो मैं बाकी बच्चों की तरह पैसों से खिलौने या मिठाइयाँ खरीद लेता। मेले में जाने पर मेरा मन ललचा जाता और मैं अपनी दादी के दुख को भूल जाता। हमीद बहुत ही समझदार बच्चा था, इसलिए उसने पहले अपनी दादी के बारे में सोचा। अब आखिर में चलिए बताइए किसने इस चैप्टर को अच्छे से पढ़ा है। इस एमसीक्यू क्वेश्चन के आंसर को आपको कमेंट करके बताना है। नूरे को कौन सा खिलौना पसंद आया? ऑप्शन ए है भिस्ती, बी है वकील, सी है सिपाही और डी है धोबन। तो आशा करता हूँ वीडियो आप लोगों को बहुत पसंद आया होगा। आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा। Thank you for watching.